साथियों नमस्कार। 1 अप्रैल 2017 को राजस्थान के अलवर जिले में हरियाणा के नूंह जिले के pehlu khan की गौ तस्करी के आरोप में गौ रक्षकों द्वारा पीट पीट के हत्या कर दी जाती है। उसके दो साल बाद कोर्ट का उस केस में फैसला आता है और कोर्ट द्वारा सभी आरोपियों को बरी कर दिया जाता है। तो अब सवाल ये उठता है कि pehlu khan की मौत आसमान के खाने से हुई या धरती के निगलने से। उस घटना के बाद जो वीडियो सोशल मीडिया पे सामने आए थे उनमें साफ तौर पे दिख रहा था कि वो आरोपी pehlu khan के साथ मारपीट कर रहे थे। साथियों, हम इस पूरे केस को सिलसिलेवार ढंग से समझते हैं। 1 अप्रैल 2017 को राजस्थान के अलवर जिले में pehlu khan के साथ गौ तस्करी के आरोप में गौरक्षकों द्वारा मारपीट की जाती है। उसके बाद उन्हें घायल अवस्था में अस्पताल में भर्ती कराया जाता है। वहां पे संबंधित थाने के एसएचओ pehlu khan का बयान लेने के लिए पहुंचते हैं। pehlu khan ने अपने बयान में छह आरोपियों के नाम बताए, लेकिन 16 घंटे तक कोई एफआईआर दर्ज नहीं की जाती है और ना ही आरोपियों की शिनाख्त परेड pehlu khan के सामने कराई जाती है। एसएचओ द्वारा pehlu khan की स्टेटमेंट पे ऑन ड्यूटी डॉक्टर के हस्ताक्षर नहीं लिए जाते हैं और ना ही ऑन ड्यूटी डॉक्टर से वो सर्टिफिकेट लिया जाता है जो ये सर्टिफाई कर सके कि pehlu khan स्टेटमेंट देने के लिए पूरे तरीके से फिट हैं। एसएचओ द्वारा एक नई थ्योरी बनाई जाती है और एसएचओ द्वारा ये कहा जाता है कि जिन आरोपियों के नाम pehlu khan ने अपने बयान में लिए उनका इस घटना से कोई लेना देना नहीं है और किन्हीं दूसरे आरोपियों द्वारा pehlu khan के साथ मारपीट की गई है। उसके कुछ दिन बाद इस मामले की जांच एडिशनल एसपी को ट्रांसफर कर दी जाती है और एडिशनल एसपी भी इसी नई थ्योरी को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि जिन आरोपियों के नाम pehlu khan ने अपने बयान में लिए उनका इस घटना से कोई लेना देना नहीं है और किन्हीं दूसरे आरोपियों द्वारा pehlu khan के साथ मारपीट की गई है। उसके कुछ दिन बाद इस पूरे मामले की जांच स्टेट क्राइम ब्रांच को दे दी गई और स्टेट क्राइम ब्रांच ने भी इसी नई थ्योरी पे मोहर लगाते हुए ये कहा कि उन्होंने अपनी जांच में ये पाया कि जिन आरोपियों के नाम pehlu khan ने लिए हैं अपने बयान में वो इस घटना के समय घटनास्थल पे मौजूद नहीं थे और स्टेट क्राइम ब्रांच के अधिकारियों ने ये बात उन आरोपियों के मोबाइल फोन की लोकेशन के आधार पे पता लगाई। उसके बाद अगर हम बात वीडियो की करें उस घटना की, तो जो नई वीडियो एसएचओ रमेश सिंसीवार द्वारा पेश की गई उसके बारे में जब कोर्ट में डिस्कशन चल रहा था तो रमेश सिंसीवार ने बताया एसएचओ ने कि उनके किसी सोर्स ने उनको ये नई वीडियो मुहैया कराई थी जिसमें कोई दूसरे आरोपी pehlu khan के साथ मारपीट कर रहे थे। उसके बाद एसएचओ ने बताया कि उन्होंने एक फोटो स्टूडियो के जरिए उस वीडियो से फोटोग्राफ बनवाए, लेकिन एसएचओ ने उन फोटोग्राफ्स को सीलबंद लिफाफे में बंद नहीं कराया और ना ही वीडियो और फोटोग्राफ्स की जांच कोई फोरेंसिक लैब में कराई। उसके बाद जब कोर्ट द्वारा नई वीडियो के बारे में रमेश सिंसीवार एसएचओ से पूछा गया तो एसएचओ ने बताया कि उनके पास अभी वो ओरिजिनल वीडियो उपलब्ध नहीं है।
उसके बाद दूसरे अधिकारी ने बताया कि उन्होंने हेड कांस्टेबल दयाराम की मौजूदगी में दूसरे आरोपियों से एक मोबाइल फोन जब्त किया और उन्होंने नवल किशोर नाम के फोटोग्राफर से उस वीडियो से फोटोग्राफ बनवाए। लेकिन जब कोर्ट में तीनों गवाहों को पेश किया गया तो तीनों गवाह अपने बयान से मुकर गए। हेड कांस्टेबल दयाराम ने कहा कि उनकी मौजूदगी में कोई फोन जब्त नहीं किया गया था और फोटोग्राफर नवल किशोर ने कहा कि उनसे किसी भी वीडियो से फोटोग्राफ नहीं बनाए गए थे। उसके बाद अगर हम बात डॉक्टरों की करें तो जिन डॉक्टरों ने pehlu khan का इलाज किया था, उन्होंने अपनी रिपोर्ट में यह कहा कि pehlu khan की मौत दिल का दौरा पड़ने से हुई। लेकिन जिन डॉक्टरों ने pehlu khan का पोस्टमार्टम किया था, उन्होंने अपनी रिपोर्ट में साफ तौर पे लिखा कि pehlu khan की मौत मारपीट की वजह से हुई थी। जो मारपीट उनके साथ हुई थी उसकी वजह से बहुत ज़्यादा मात्रा में उनका खून बह गया था, इसीलिए उनकी मौत हो गई। साथियों, ये सवाल उठता है कि क्या पुलिस अधिकारियों द्वारा जानबूझ के या किसी पॉलिटिकल प्रेशर में रियल आरोपियों के खिलाफ केस को कमजोर किया गया? साथियों, हमारे क्रांतिकारी ऐसे सिस्टम के लिए शहीद नहीं हुए थे जो सिस्टम जाति, धर्म व क्षेत्र के आधार पर लोगों को न्याय दे। अगर इस तरीके से धर्म, जाति या क्षेत्र के आधार पर न्याय दिया जाएगा तो हमारा ये पूरा सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। अगर कोई हिंदू अधिकारी किसी हिंदू आरोपी के खिलाफ नरमी दिखाएगा, अगर कोई मुस्लिम अधिकारी किसी मुस्लिम आरोपी के खिलाफ नरमी दिखाएगा, अगर कोई सिख अधिकारी किसी सिख आरोपी के खिलाफ नरमी दिखाएगा, अगर कोई क्रिश्चियन अधिकारी किसी क्रिश्चियन आरोपी के खिलाफ नरमी दिखाएगा, तो हमारा सिस्टम किस तरीके से चल पाएगा? और साथियों, कुछ लोग इस पूरी घटना में हिंदू मुसलमान का एंगल देख रहे हैं। मैं उन लोगों को यह बताना चाहूंगा कि इस पूरी घटना में हिंदू मुसलमान का कोई एंगल नहीं है। ये लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने की और न्याय दिलाने की घटना है। इसके अलावा ये कुछ नहीं है। इसमें कोई धर्म का एंगल नहीं है, कोई जाति का एंगल नहीं है, कोई क्षेत्र का एंगल नहीं है। और आप इस तरीके से हर घटना में धर्म, जाति या क्षेत्र देखेंगे तो यकीन मानिएगा एक ना एक दिन ये पूरा सिस्टम हमारा कोलैप्स कर जाएगा। और जब ये सिस्टम कोलैप्स करेगा तो इसकी चपेट में बहुत सारे निर्दोष लोग भी आएंगे। कोर्ट का ये फैसला आने के बाद राजस्थान की नई सरकार ने अशोक गहलोत के नेतृत्व में ये कहा है कि वो एक एसआईटी गठित कर रहे हैं जो इस मामले की दोबारा से जांच करेगी और उसके बाद सरकार इसे हायर कोर्ट में इस फैसले को अपील करेगी। तो इसके बाद pehlu khan के रिलेटिव्स का ये कहना है कि अब उन्हें उम्मीद बंधी है कि pehlu khan को न्याय मिल पाएगा और रियल आरोपियों को कड़ी से कड़ी सजा मिल पाएगी। तो साथियों, आज हमने आपको pehlu khan के केस में पूरे विस्तार से बताया कि किस तरीके से उनकी जांच में अधिकारियों द्वारा जानबूझ के लापरवाही बरती गई और उस गलत जांच के आधार पर फिर एक गलत फैसला कोर्ट द्वारा पेश किया गया। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपने हमें सुना उसके लिए शुक्रिया।